हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study our life में। तो आज फिर हम इस वीडियो में लेके आ गए हैं दृष्टि के जो अभी हमारा करंट अफेयर चल रहा है दृष्टि के बुक से, उसी का आज ये सेकेंड पार्ट होगा, पार्ट टू होगा। और ये करंट अफेयर जो होगा आपका पूरे एक साल का, जून 2021 से देख सकते हैं 10 मई 2022 तक का जितने भी इसमें करंट अफेयर बने हैं सारे करंट अफेयर का विश्लेषण इसमें दिया हुआ है। यानी कि आपको वन लाइनर देखने को नहीं मिलेगा, सारे करंट अफेयर का इसमें पूरा फुल फुल डिस्कशन है, है ना, फुल डिस्कशन जो है वो देखने को आप लोगों को मिलेगा। और ये दृष्टि दृष्टि का बुक है, देख सकते हैं 2022 का। तो जिसमें कि टॉपिक आप लोग देख लीजिए, राष्ट्रीय परिदृश्य से जो भी घटनाक्रम बना था उसका भी मैंने एक मास्टर वीडियो अपलोड किया है और इस मास्टर वीडियो का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से जाके आप लोग इसका देख सकते हैं। और आज जो हम करेंगे, आज का टॉपिक हमारा होगा विधिक परिदृश्य से। विधिक परिदृश्य से जितने भी प्रश्न बने हैं उस सारे को इसमें हम कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपका आएगा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य से संबंधित, उसके बाद एक यूपी स्पेशल होगा, फिर संक्षिप्त और खेल परिदृश्य दोनों को हम एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो दो तीन वीडियो आएगा, उसके बाद ये फाइनली आपका पूरा बुक कंप्लीट हो जाएगा। साथ में हम आपको बता दें कि edu teria का edu teria का अभी तक का जो बुक आया है सर का करंट अफेयर का 2022 सॉरी 2020, 2021 से लेके 2022 तक का, इस सारे करंट अफेयर को अलग अलग टॉपिक में मास्टर वीडियो में भी मैंने इसे कंप्लीट करवाया है, तो उसे भी आप लोग जाके देख सकते हैं। साथ में बिहार स्पेशल जो edu teria का था उसका भी मास्टर वीडियो आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। बिहार स्पेशल जो प्रतियोगिता दर्पण के बुक से आप लोग सामान्य ज्ञान देखना चाहते हैं उसका भी मास्टर वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। तो सारे वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल देंगे, तो जिन लोगों को जो भी वीडियो देखना हो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और इसका पीडीएफ चाहिए या फिर कोई लिंक आप लोगों को नहीं मिल रहा है तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। सारे वीडियो का लिंक और पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर पर डे अपलोड करती हूँ, तो वहाँ से जाके आप लोग उसे प्राप्त कर सकते हैं। और इतना होने के बाद अगर आप सभी को हमारा वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो टॉपिक है हमारा, उस टॉपिक को। तो आज का टॉपिक क्या है हमारा, विधिक परिदृश्य को। तो आ गए हैं फाइनली हम अपने टॉपिक पे, विधिक परिदृश्य में। और इसमें जो दिया हुआ है देखिए, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जितने भी घटनाएं हैं सभी का विश्लेषण आपको देखने को इसमें मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला आपका पॉइंट है रक्षा अधिकरण प्रक्रिया 2020 में संशोधन। रक्षा अधिकरण प्रक्रिया 2020 में संशोधन, ये जो है रक्षा के क्षेत्र में मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर को बढ़ावा देने के लिए 25 अप्रैल 2022 को रक्षा अधिकरण प्रक्रिया डिफेंस एक्विजिशन प्रोड्यूसर यानी डीएपी 2022 में संशोधन किया गया। किसमें संशोधन किया गया? रक्षा अधिकरण प्रक्रिया में संशोधन किया गया 25 अप्रैल 2022 को। और ये जो है इस संशोधन से घरेलू उद्योग को 100 करोड़ रुपया से अधिक की लागत के अधिग्रहण के लिए इंटीग्रेटेड पैक्ट बैंक गारंटी यानी शॉर्ट में कहे आई बी I P B G नहीं देनी होगी। यानी कि कोई भी घरेलू उद्योग के लिए अगर 100 करोड़ रुपया से अधिक लागत का अधिग्रहण लिया जाता है तो उसी के लिए इंटीग्रेटेड पैक्ट बैंक गारंटी नहीं देनी होगी। साथ में घरेलू उद्योग पर वित्तीय बोझ को कम करने हेतु आईपीबीजी छूट वित्त मंत्रालय की सिफारिश पर है। किसके किसके सिफारिश पर यह छूट दी गई है? तो वित्त मंत्रालय के सिफारिश पर यह छूट दिया गया है। और आईपीबीजी की बजाय 100 करोड़ रुपया से अधिक के सभी अधिग्रहण मामले के लिए बयान राशि जमा को सुरक्षा राशि के रूप में लिया जाएगा। मतलब कहने का हुआ कि जो भी integrated pack integrated pact bank guarantee के बजाय 100 करोड़ रुपए से अधिक के सभी अधिग्रहण मामलों के लिए अगर बयान राशि जमा किया जाता है तो उसके लिए क्या हो जाएगा, बयान राशि को सुरक्षा राशि के रूप में लिया जाएगा। बयान राशि को किसके रूप में, को सुरक्षा राशि के रूप में लिया जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है कि कौन सा संशोधन है। तो रक्षा के क्षेत्र में मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए 25 अप्रैल 2022 को रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया में 2020 में संशोधन किया गया। और इस संशोधन से क्या होगा कि जो सौ सौ करोड़ रुपया का अधिक की लागत का जो अधिग्रहण के लिए integrated pack pact bank guarantee नहीं देना पड़ेगा। और किसके लिए, तो घरेलू उद्योग के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट दिया हुआ है कि रक्षा अधिकरण 2020 की innovations for defence excellent innovations for defence excellent पद्धति के तहत खरीद प्रक्रिया को सरल बनाया जाएगा। मतलब जो खरीद प्रक्रिया होगी उसको क्या किया जाएगा, आसान किया जाएगा। इसके साथ ही सरलीकरण के साथ एओएन के अनुदान से अनुबंध पर हस्ताक्षर करने में लगने वाला समय घटाकर 22 सप्ताह हो गया है। तो इसमें जो हस्ताक्षर करने का समय था उसे घटाकर कितना दिन कर दिया गया है, 22 सप्ताह कर दिया गया है। और मेक टू प्रक्रिया में समय सीमा को मौजूदा कुल समय अवधि के लिए 122 से लेके 180 सप्ताह से घटाकर 109 से लेके एक सौ, सॉरी, 101 से लेके 109 सप्ताह कर दिया गया है। किसमें, तो मेक सेकेंड प्रक्रिया में जो समय सीमा को मौजूदा कुल समय अवधि था वो 122 से लेके 180 सप्ताह था, लेकिन अब उसे घटा के कर दिया गया है 101 से लेके 109 सप्ताह। अब अगला है निधि नियम 2014। ये निधि नियम 2014 क्या है, तो इसे देखते हैं। तो जो 20 अप्रैल 2022 को कॉर्पोरेट मामले के मंत्रालय ने निधि कंपनियों को नियंत्रित करने वाली निधि नियम 2014 में संशोधन किया है। कब? 20 अप्रैल 2022 को। किसने किया है? कॉर्पोरेट मामला, कॉर्पोरेट मामले के मंत्रालय ने निधि कंपनियों को नियंत्रित करने के लिए निधि नियम 2014 में संशोधन किया है। इसके तहत निधियों के रूप में कार्य करने की इच्छुक सार्वजनिक कंपनी को जमा स्वीकार करना शुरू करने से पहले केंद्र सरकार से पूर्व घोषणा प्राप्त करना अनिवार्य होगा।
किससे घोषणा पर प्राप्त करना अनिवार्य होगा? तो केंद्र सरकार से। निधि कंपनी जो है एक गैर banking वित्तीय कंपनी है। निधि निधि कंपनी कौन सी है? तो एक गैर वित्तीय banking कंपनी है। और इन कंपनियों का मुख्य व्यवसाय क्या है कि उधार लेना और अपने सदस्यों के बीच पैसा उधार देना। कंपनियों का व्यवसाय क्या है? उधार लेना और अपने सदस्यों के बीच पैसा उधार देना। इसके अलावे 10 लाख रुपए की शेयर पूंजी के साथ निधि कंपनी के रूप में गठित फर्म को खुद को निधि घोषित करने के लिए न्यूनतम 200 की सदस्यता के साथ एन डी एच फोर फॉर्म के जरिए आवेदन करना होगा। एन डी एच फोर के जरिए आवेदन करना होगा। नेक्स्ट दिया है कि ऐसी कंपनी का शुद्ध स्वामित्व वाला कोष यानी नेट आउंडेड फाउंड जो होगा 120 दिन के अंदर 20 लाख रुपया होना चाहिए। और समय पर निपटान के लिए संशोधित नियमों में यह भी प्रावधान किया गया कि यदि एन डी एच फॉर्म फोर में कंपनियों द्वारा आवेदन प्राप्त होने के 45 दिन के भीतर केंद्र सरकार द्वारा कोई निर्णय नहीं दिया जाता तो मंजूरी क्या हो जाएगा, स्वीकृत समझा जाएगा। मतलब अगर 45 दिन के भीतर केंद्र सरकार कोई निर्णय नहीं देती है तो इसका मतलब होगा कि उसे स्वीकार कर लिया गया है। यह उन कंपनियों पर लागू होता है जो निधि यानी संशोधन नियम 2022 के बाद निगमित हुई है। 2022 से बाद, 2022 से पहले वाले के लिए ये, ये नियम नहीं है। कंपनी अधिनियम 1956 के तहत एक निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी का अर्थ एक ऐसी कंपनी से है जिसे केंद्र सरकार ने अधिसूचना द्वारा आधिकारिक राजपत्र में निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी घोषित किया है। मतलब कंपनी अधिनियम 1956 के तहत जो है एक निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी का अर्थ यह होता है कि ऐसी कंपनी से जिसे केंद्र सरकार ने अधिसूचना द्वारा आधिकारिक राजपत्र में निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी घोषित किया गया हो। अगला है आपका दिल्ली नगर निगम संशोधन अधिनियम 2022। दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक यानी the Delhi municipal corporation amendment bill जो है 2022, इसे 30 मार्च 2022 को लोकसभा और 5 अप्रैल 2022 को राज्यसभा में पारित कर दिया गया है। किसे? दिल्ली नगर निगम संशोधन बिल को। कब? तो लोकसभा में 30 मार्च 2022 को और राज्यसभा में 5 अप्रैल 2022 को। और 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त होने के बाद यह अधिनियम बन गया। तो कोई भी बिल जो होता है जब तक उस पर राष्ट्रपति हस्ताक्षर नहीं करते हैं तो वो नियम जो है अधिनियम नहीं बन पाता है, ठीक है। तो 18 अप्रैल को 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति ने क्या कर दिया, अपनी सहमति दे दी और यह अधिनियम बन गया।
अधिनियम सद्य अधिनियम दिल्ली नगर निगम अधिनियम 1957 यानी उन्नीस सौ सत्तावन में संशोधन करता है। किसमें? उन्नीस सौ सत्तावन में संशोधन करता है दिल्ली नगर निगम अधिनियम। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन के अधिनियम को वर्ष 2011 में दिल्ली विधानसभा ने संशोधित किया था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन का जो अधिनियम था उसे 2011 में दिल्ली विधानसभा ने क्या किया था? संशोधित किया था। और संशोधन के तहत, ये सभी संशोधन के तहत दिल्ली नगर निगम को तीन हिस्सों में, उत्तरी दिल्ली, दक्षिणी दिल्ली और पूर्वी दिल्ली में बांटा गया। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि कौन से संशोधन के द्वारा दिल्ली को तीन भागों में बांटा गया, दिल्ली नगर निगम को तीन भाग हिस्सों में बांटा गया था। तो संशोधन याद रखिएगा कि उन्नीस सौ सत्तावन का जो अधिनियम था उसे विधानसभा ने 2011 में संशोधित किया और उसके तहत दिल्ली नगर निगम को तीन हिस्सों में बांट दिया गया, उत्तरी दिल्ली, दक्षिणी दिल्ली और पूर्वी दिल्ली में। उसके बाद दिया हुआ है कि अधिनियम 2022 तीन निगमों को एकजुट करता है। अधिनियम 2022 जो है वो तीन निगमों को एकजुट करता है, जिसे दिल्ली नगर निगम नाम दिया गया। अधिनियम 2022 निम्नलिखित प्रमुख मामलों में फैसला सुनाने का अधिकार दिल्ली सरकार से हस्तांतरित कर केंद्र सरकार को सौंपता है। तो वो सभी मामला क्या है देखिए, जो दिल्ली सर, केंद्र, जो दिल्ली सरकार से हस्तांतरित कर केंद्र सरकार को सौंपता है वो कौन-कौन सा पॉइंट है। तो पहला पॉइंट है कि परिषदों की कुल और अनुसूचित जाति के सदस्यों हेतु आरक्षित सीटों की संख्या। दूसरा पॉइंट है कि निगम के क्षेत्र में जोन्स और वार्डर्स में बांटना। तीसरा है वार्ड्स का परमिशन आदि पर सॉरी परिसीमन, वार्ड्स का परिसीमन आदि। और नेक्स्ट पॉइंट है इसके साथ ही निगम में सीटों की कुल संख्या 250 से अधिक न होने का प्रावधान। ये सभी पॉइंट पे जो है वो देखता है। उसके बाद है अधिनियम स्थानीय निकायों के निदेशक के प्रावधान को हटाता है। ये अधिनियम क्या करता है? स्थानीय निकाय के निदेशक के प्रावधान को हटाता है। नेक्स्ट आपका है अधिनियम दंड प्रक्रिया अधिनियम 2022। दंड प्रक्रिया अधिनियम 2022, इसे शनाख्त भी कहा जाता है। दंड प्रक्रिया कहें या शनाख्त, the criminal procedure identification bill 2022, कौन सा 2022? ये 4 अप्रैल 2022 को लोकसभा द्वारा और 6 अप्रैल 2022 को राज्यसभा के द्वारा पारित किया गया और 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति ने इसमें सहमति प्राप्त की दंड प्रक्रिया अधिनियम में। कब? 6 अप्रैल 2022 को राज्यसभा और 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति। तो देखिए इसमें डेट कितना कितना का अंतर है, 4 अप्रैल फिर 2 अप्रैल और तो 4 2 6 हो गया और 6 के बाद यहाँ पे ये हो गया 12 दिन के बाद फिर से यहाँ पे राष्ट्रपति ने भी अपनी सहमति दे दी। और यह अधिनियम बंदी की शनाख्त अधिनियम 1920 का स्थान लेता है, यानी the identification of The identification of prisoners act 1920 का स्थान लेता है। किसका स्थान लेता है? The identification of prisoners act 1920 का स्थान लेता है, यानी जिसे कह सकते हैं बंदी न शनाख्त अधिनियम 1920 का स्थान लेता है। अब देखिए तुलना कीजिए 1920 का अधिनियम जिसे परिवर्तित करके वर्ष 2022 का अधिनियम बनाया गया है, कैसा डाटा जमा किया जा सकता है। देखिए इसमें क्या है, दोनों में उंगलियों के निशान एवं पैर के छाप शामिल हैं। ये कौन से अधिनियम में? 1920 का जो अधिनियम था उसमें। लेकिन परिवर्तित करके जब 2022 का अधिनियम बनाया गया तो इसमें हथेली का छाप, आइरिस और रेटिना स्कैन, दस्तखत और लेखन, बायोलॉजिकल सैंपल यानी खून, सीमन, बाल और उनका विश्लेषण, उंगलियों का निशान, पैर के छाप, फोटोग्राफ्स, ये सभी जो है ये वर्ष परिवर्तित करके 2022 के अधिनियम में शामिल किया गया। उसके बाद दिया हुआ है दूसरा पॉइंट कि किन व्यक्तियों के डाटा जमा किए जा सकते हैं। तो उन्नीस जो इसमें पहले वाला जो था अधिनियम, कौन सा अधिनियम? 1920 का अधिनियम, इसमें एक या उससे अधिक वर्ष के कठोर कारावास के दंडनीय अपराध के लिए दोषी ठहराए गए या गिरफ्तार व्यक्ति को इसमें जमा किया जाता था। और ऐसे व्यक्ति जिन्हें अच्छा व्यवहार करने या शांति बनाए रखने के लिए सिक्योरिटी जमा कराने का आदेश दिया जाता था। और तीसरा पॉइंट है कि मजिस्ट्रेट जो होते थे वो आपराधिक की जांच मदद अपराधिक की जांच में मदद के लिए किसी गिरफ्तार के डाटा लेने के आदेश दे सकता था। ये तो 1920 का अधिनियम था, लेकिन 2022 में जो व्यक्ति का डाटा शामिल किया जा सकता था वो देखिए, पहला पॉइंट था इसमें कि अपराधी या किसी मामले में गिरफ्तार व्यक्ति, हालांकि सिर्फ ऐसे व्यक्ति से ही जबरदस्ती बायोलॉजिकल सैंपल लिया जा सकता था जिसने किसी महिला या बच्चे के साथ अपराध किया हो या ऐसे कोई अपराध जिसमें न्यूनतम सात वर्ष की कैद हो और किसी निवारक निरोध कानून के अंतर्गत हिरासत में लिया गया व्यक्ति। तो ये आप देख सकते हैं, देख लिए कि इस दोनों में क्या अंतर है। जब वर्ष 1920 का अधिनियम था उसके तुलना में जब 1922 का अधिनियम बना तो उसमें क्या अंतर हुआ, तो ये देख लिए। अब देखिए दिया है कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसी एनसीआरबी के आंकड़े बनाए रखने हेतु केंद्रीय एजेंसी होगी। कौन सी एजेंसी होगी राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के लिए? केंद्रीय एजेंसी होगी, जिसमें कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो को कानून परिवर्तन एजेंसियों के साथ साझा करेगी और एकत्र किए गए डाटा को 75 वर्ष तक डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक रूप में रखा जाएगा। 75 इयर्स तक इस डाटा को इलेक्ट्रॉनिक रूप से संभाल के रखा जाएगा। अब नेक्स्ट संशोधन है आपका संविधान में संविधान आदेश अधिनियम यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अधिनियम 2022। तो इसे देखिए, संविधान आदेश विधेयक द कॉन्स्टिट्यूशन किसके लिए? Schedule caste and, uh, schedule caste and schedule tribes के लिए है। ऑर्डर अमेंडमेंट बिल 2022 को 30 मार्च 2022 को राज्यसभा द्वारा और 5 अप्रैल 2022 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया और 8 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति मंजूरी के बाद क्या हुआ कि इस विधेयक को अधिनियम के रूप में अधिसूचित कर दिया गया। नेक्स्ट दिया हुआ है कि यह अधिनियम जो है संशोधन किस किस में करता है, तो ये अधिनियम संविधान आदेश 1950 का संशोधन करता है। यह संविधान के आदेश 1950 एसटी आदेश को जारी करता है, एसटी के लिए और एससी के लिए, एसटी और एसटी के लिए, सॉरी एससी और एसटी के लिए। उसके बाद है अधिनियम के तहत झारखंड की एससी सूची से भोक्ता समुदाय को निकालकर राज्य की एसटी सूची में शामिल किया गया है। मतलब झारखंड की जो एससी सूची थी उसको क्या कर दिया गया है कि निकालकर भोक्ता समुदाय से निकालकर राज्य के एसटी सूची में शामिल कर दिया गया है। इसके साथ झारखंड में एसटी सूची में कुछ समुदाय को शामिल करने हेतु एसडी आदेश, एसटी आदेश की अनुसूची में संशोधन करता है और ये समुदाय देशवाड़ी, गंझू, दौलतबंदी, पटबंदी, राउत, माझिया, खैरी या फिर खेरी, तमारिया या फिर तंबाड़िया देखा जाए पुरान है। कैसी है? और पुरान है। नेक्स्ट है आपका संविधान, संविधान अनुसूचित जाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022। इसे देखिए, ये अनुसूचित जनजाति के लिए है। इसमें तो दिया हुआ है कि संविधान आदेश विधेयक शेड्यूल ट्राइब्स के लिए जो अमेंडमेंट बिल है 2022 का, इसे 28 मार्च 2022 को लोकसभा में और 6 अप्रैल 2022 को राज्यसभा में पारित कर दिया गया और उसके बाद फाइनली 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुआ और यह अधिनियम बन गया। और ये अधिनियम जो है 2022 संविधान आदेश 1950 में संशोधन करता है। ये कौन से संविधान संशोधन में संशोधन करता है? तो आदेश जो 1950 का था उसमें संशोधन करता है अधिनियम 2022। संविधान आदेश 1950 विभिन्न राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों में अनुसूचित जनजातियों एवं आदिवासी समुदाय को निर्दिष्ट करता है। मतलब जो भी राज्य और केंद्रशासित प्रदेश के अनुसूचित जनजाति है उस एवं आदिवासी समुदाय है उसको निर्दिष्ट करता है। और नवीनतम अधिनियम वर्ष 1950 के आदेश की अनुसूची के भाग 15 में संशोधन किया गया। भाग 15 में क्या किया गया? आ, संशोधन किया गया 1950 के आदेश से। और भाग 15 जो है वो त्रिपुरा में अनुसूचित जनजाति को निर्दिष्ट करता है। कहाँ पे? त्रिपुरा में। और नवीनतम अधिनियम के द्वारा त्रिपुरा में अनुसूचित जातियों की सूची में कुकी जनजाति, कुकी जनजाति को उपजाति यानी सब ट्राइब के रूप में दारलोंग समुदाय में शामिल किया गया है।
तो ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अधिनियम, नवीनतम अधिनियम जो है वो त्रिपुरा में अनुसूचित जातियों की सूची में कुकी जनजाति को उपजाति के रूप में दारलंग समुदाय में शामिल करता है। तो पूछा जाएगा कि दारलंग समुदाय कहाँ, त्रिपुरा के। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है आपका संविधान अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों का आदेश का दूसरा संशोधन विधेयक 2022 का, ये दूसरा है। संविधान आदेश विधेयक ये जो है 1 अप्रैल 2022 को लोकसभा से पारित किया गया। कब? 1 अप्रैल 2022 को लोकसभा से पारित किया गया। और यह विधेयक संविधान, यह विधेयक जो है संविधान के अनुसूचित जनजातियों जो उत्तर प्रदेश में आदेश 1967 यानी एसटी आदेश और संविधान अनुसूचित जातियों के आदेश 1950 यानी एससी में उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रावधानों में संशोधन करता है। यानी एसटी से किसके लिए है? उत्तर प्रदेश के लिए। और विधेयक जो है अनुसूचित जाति आदेश में संशोधन करता है ताकि चार जिलों में गोंड समुदाय को एससी सूची में से हटाया जा सके। और वो चार जिला जो कौन कौन सा है जिससे कि एससी सूची से हटाया जा सके, तो पहला चंदौली है उत्तर प्रदेश का, दूसरा कुशीनगर यूपी का, तीसरा संत कबीर नगर यूपी का, चौथा संत रविदास नगर ये भी यूपी का। ये चारों जिला है यूपी का जिसे कि चार जिलों में गोंड समुदाय को क्या किया जाए, एससी सूची से हटाया जाए। और विधायक जो है इन चार जिलों में गोंड समुदाय को अनुसूचित जनजाति के तौर पर मान्यता देने हेतु एसटी आदेश में संशोधन करता है। नेक्स्ट देखिए निर्वाचन विधि अधिनियम 2021। निर्वाचन विधि, निर्वाचन विधि या फिर चुनाव कानून संशोधन विधेयक कह सकते हैं, the election law. Election law जो है ये 2021, 2021 का यह अधिनियम है और इसमें 20 दिसंबर 2021 को लोकसभा और 21 दिसंबर 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और फाइनली 29 दिसंबर 2021 को जो है राष्ट्रपति ने इसमें अपनी सहमति प्राप्त की और यह अधिनियम बना 29 दिसंबर 2021 को। इस अधिनियम के जरिए जनप्रतिनिधि अधिनियम यानी और 1950 और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 में संशोधन किया गया। किस किस में संशोधन हुआ? तो इस अधिनियम के जरिए जो है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम और 1950 और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, एक तो 50 और इक्यावन दोनों में संशोधन किया गया। और अधिनियम 2021 का उद्देश्य आधार को वोटर आईडी से जोड़ने के माध्यम से दोहरे नामांकन के खतरे को रोकना। मतलब जो भी आईडी कार्ड है आपका वोटर आईडी कार्ड, उसको क्या करना, आधार कार्ड से जोड़ने का जो है उस खतरा को रोकना। और इसके साथ ही पत्नी शब्द को, पत्नी शब्द को पति या पत्नी से संशोधित किया गया ताकि इसको लिंग तटस्थ बनाया जा सके। पति या पत्नी से संशोधित किया गया पत्नी शब्द को ताकि ये क्या हो, लिंग तटस्थ बनाया जा सके। वहीं अधिनियम 2021 के तहत 18 वर्ष की आयु, जो मत देने की आयु है यानी वोट डालने की जो आयु है, उसे पार कर चुके युवा को एक कैलेंडर वर्ष में चार बार, एक अप्रैल, फिर एक जुलाई और एक अक्टूबर और एक जनवरी को अपना नामांकन कराने का मौका मिलेगा, जो जो पहले सिर्फ वर्ष में एक बार था। ठीक है, तो पहले क्या होता था कि जो मतलब आयु होता था, जो भी मतलब वोट देने वाले व्यक्ति होते थे, उन्हें साल में एक बार उसका नामांकन किया जाता था, मतलब उसे रजिस्टर में शामिल किया जाता था। लेकिन अब क्या कर दिया गया है, इसे बढ़ा दिया गया, अब साल में चार बार होगा। एक तो पहला आपका एक जनवरी को, दूसरा एक अप्रैल को, तीसरा एक जुलाई को और चौथा एक अक्टूबर को। तो जो अठारह साल के हो चुके हैं वो अपना जाके वोटर आईडी में नाम जुड़वा सकते हैं। ये पूरे साल में चार बार होगा। नेक्स्ट दिया है, अब है आपका स्वपापक औषधि और मन प्रभावी अधिनियम 2021। स्वपापक औषधि और मन प्रभावी अधिनियम 2021, इसमें दिया है कि स्ववापक औषधि और मन प्रभावी यानी एनडीपीएस विधेयक, ये जो है 2021 का है। कब का? 2021 का अधिनियम है और इसे 13 दिसंबर 2021 को लोकसभा में, और ये स्वव्यापक औषधि और मन प्रभावी संशोधन विधेयक इंग्लिश में कह सकते हैं the narcotics drugs and psychotropic substances amendment bill 2021, ये भी याद रखिएगा। तो लोकसभा में इसे 13 दिसंबर 2021 को, 13 दिसंबर 2021 को लोकसभा में और 20 दिसंबर 2021 को राज्यसभा में पारित किया गया और इस विधेयक को 29 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति ने स्वीकृति प्रदान की और यह विधेयक से अधिनियम बन गया। कब? 29 दिसंबर 2021 को। और अधिनियम 2021 जो है ये एनडीपीएस अधिनियम 1985 में संशोधन किया है। तो ये अधिनियम जो था 1985 का अधिनियम था, इसमें संशोधन करके 2021 में संशोधन किया गया। और इस अधिनियम इस अधिनियम का स्वव्यापक औषधि और मन प्रभावी अध्यादेश 2021 का स्थान लेता है। वर्ष 2014 में संशोधन अधिनियम में प्रारूपण त्रुटि को सही करने के उद्देश्य से एनडीपीएस अध्यादेश लाया गया था। कब? 2014 में अध्यादेश लाया गया था, इसी में संशोधन त्रुटि को सही सुधारने के लिए। और प्रारूप त्रुटि के तहत अधिनियम में अवैध गतिविधियों की परिभाषा बताने वाला क्लॉज नंबर बदल दिया गया। जो भी क्लॉज नंबर होता था उसको क्या कर दिया गया, बदल दिया गया। उस संशोधन सॉरी उस सेक्शन के नंबर को नहीं बदला गया जिसमें अवैध गतिविधियों को वित्तपोषित करने की सजा बताई गई थी। उस सेक्शन के नंबर में कोई बदलाव नहीं हुआ जिसमें अवैध गतिविधियों को वित्तपोषित करने की सजा बताई गई थी। और अधिनियम में सजा वाले सेक्शन में संशोधन किया गया। उस अधिनियम में सजा वाले सेक्शन में जो है वो संशोधन किया गया।
एवं उसके, उसमें पुराने क्लाउज नंबर की जगह नया क्लाउज नंबर जोड़ा गया। इसके साथ यह संशोधन 1 मई 2014 से प्रभावी माना जाएगा माना जाएगा, अर्थात जब वर्ष 2014 में संशोधन प्रभावी हुए थे। ठीक है, और ये विवादित विवादित होगी जून 2021 में त्रिपुरा उच्च न्यायालय द्वारा इस विसंगति को चिन्हित किया गया था। कब? जून 2021 में त्रिपुरा न्यायालय के द्वारा। अब है आपका उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश, जो वेतन एवं सेवा शर्त संशोधन अधिनियम 2021। उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश संशोधन विधेयक संशोधन विधेयक 2021 को 8 दिसंबर 2021 को लोकसभा में और राज्यसभा में 13 दिसंबर 2021 को पारित किया गया। किसे? कौन से संशोधन को? तो उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय संशोधन विधेयक 2021 को 8 दिसंबर 2021 को लोकसभा में पेश किया गया और 13 दिसंबर 2021 को राज्यसभा में पेश किया गया और 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति इस पर सहमति दिए। और यह अधिनियम 2021 में निम्नलिखित संशोधन करता है। यह 2021 का जो अधिनियम है इसमें क्या-क्या संशोधन होता है ये देखिए। तो इसमें ये उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन एवं सेवा शर्त अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में संशोधन होता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन में संशोधन होता है। तो उन्नीस सौ चौवन और उन्नीस सौ उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ चौवन उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और उन्नीस सौ अंठावन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, दोनों अधिनियम में क्या होता है, 2021 में संशोधन होता है। और अधिनियम उन्नीस सौ चौवन और उन्नीस सौ अंठावन भारत के उच्च न्यायालयों एवं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और सेवा की शर्तों को विनियमित करते हैं। उसके सेवा और वेतन के क्या करते हैं, शर्तों को विनियमित करते हैं। अधिनियम उन्नीस सौ चौवन का और उन्नीस सौ अंठावन के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय की सभी सेवानिवृत्ति न्यायाधीश एवं उनके परिवार के सदस्यों को पेंशन या फैमिली पेंशन में हकदार होते हैं। इसके साथ ही उन्हें एक निर्दिष्ट पैमाने के अनुसार एक निश्चित आयु प्राप्त करने पर पेंशन या फैमिली पेंशन के अतिरिक्त राशि मिलती है और राशि मिलती है। और इस पैमाने में पांच आयु वर्ग है। पांच आयु है कि न्यूनतम आयु उनका 80, 85, 90, 95 और 100 वर्ष। ये पांच आयु वर्ष में आयु के साथ अतिरिक्त राशि बढ़ती जाती है। पहले 80 में, फिर 85 वर्ष में, फिर 90 वर्ष में, फिर पंचानवे, अगर 100 वर्ष तक जिंदा है तो थोड़ा थोड़ा बढ़ता जाएगा। और पेंशन या फैमिली पेंशन में 20% से 100% जो है ये 20 से लेके 100% तक। और संशोधित अधिनियम 2021 यह जो स्पष्ट करता है कि व्यक्ति के अतिरिक्त पेंशन या फैमिली पेंशन का उस माह की पहली तारीख से ही हकदार हो जाएगा जिस माह में वो संबंधित आयु वर्ग के अंतर्गत न्यूनतम आयु को पूर्ण कर रहा हो।
अब है आपका बांध सुरक्षा अधिनियम 2021, dam safety bill. Dam safety bill जो है इसे लोकसभा में 2 अगस्त 2019 को और 2 दिसंबर 2021 को राज्यसभा में पेश किया गया, फाइनली पूरे एक साल के बाद। और 13 दिसंबर 2021 में राष्ट्रपति इस पर अपनी स्वीकृति पारित की। और ये बांध सुरक्षा अधिनियम देश के सभी बड़े बांधों की निगरानी, निरीक्षण, परिचालन और रखरखाव संबंधी पर्याप्त सुविधा प्रदान करेगा ताकि बांध के विफल होने से संबंधित अपवाद को रोका जा सके। तो बांध सुरक्षा अधिनियम जो है वो देश के सभी बांधों की निगरानी, निरीक्षण, परिचालन और उसके रख रखाव से संबंधित सुविधा को प्रदान करेगा ताकि जो भी बांध बनाया गया है अगर वो विफल हो जाता है या फिर कोई भी आपदा संबंधित रुकावट आती है तो उसे रोका जा सके। अधिनियम में दो राष्ट्रीय निकाय तथा राष्ट्रीय बांध सुरक्षा समिति और राष्ट्रीय बांध सुरक्षा प्राधिकरण की स्थापना का प्रावधान शामिल है। इस अधिनियम में दो राष्ट्रीय निकाय को शामिल करना है, एक राष्ट्रीय बांध सुरक्षा समिति यानी national committee on dam safety और दूसरा नेशनल डैम सेफ्टी अथॉरिटी का स्थाप-, स्थापना का प्रावधान शामिल है। केंद्रीय जल आयोग, केंद्रीय जल आयोग के अधीन केंद्रीय बांध सुरक्षा संगठन द्वारा जून 2019 में तैयार किए गए बड़े बांधों को राष्ट्रीय रजिस्टर 2019 के अनुसार भारत जो है वो 5745 बड़े बांध के संचालन के साथ विश्व स्तर पर बांध स्वामित्व की दृष्टि से चीन एवं अमेरिका के बाद तीसरा सबसे बड़ा देश बन गया है बांध बनाने में भारत जो है सो। और इनसे इनसे अधिकतर बड़े बांध महाराष्ट्र जो चौबीस सौ चौरा, तेईस सौ चौरानवे, मध्य प्रदेश में नौ सौ छः और गुजरात में छः सौ बत्तीस में है। इनसे अधिकतर बड़े बांध हैं। अब है आपका कृषि विधि निरसन अधिनियम, कृषि विधि निरसन अधिनियम 2021, the farm law of repeal bill. कृषि विधि निरसन विधेयक देखिए ये जो है उन्नीस सॉरी उनतीस नवंबर 2021 को संसद द्वारा पारित किया गया। उनतीस नवंबर 2021 को संसद के द्वारा कृषि विधि निरसन अधिनियम 2021 को पारित किया गया और 30 नवंबर 2021 को राष्ट्रपति ने इस पर सहमति प्राप्त हुई थी। और अधिनियम जो है सितंबर 2020 में पारित तीन कृषि कानूनों को निरस्त करता है। कृषि कानूनों को क्या कर दिया? निरस्त कर दिया। वो तीन कानून क्या क्या था? एक था कि मूल आश्वासन और कृषि सेवाओं पर किसान समझौता अधिनियम 2020 जो बना था नियम। पहला यही कानून है कि मूल आश्वासन और कृषि सेवाओं पर किसान समझौता अधिनियम 2020 यानी सशक्तिकरण और संरक्षण में समझौता। दूसरा है आपका कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य अधिनियम 2020 यानी संवर्धन और सुविधा में। तीसरा देखते हैं, तीसरा है आपका अनिवार्य वस्तुएं अधिनियम 2020। ये तीन कानूनों पर संशोधन है। और जनवरी 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने तीनों कृषि कानूनों को लागू करने पर लोक, रोक लगा दिया। ठीक है, ये 2020 का जो अधिनियम था इस तीनों कानून पर के, राष्ट्र सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कर दिया, रोक लगा दिया। तो ये था आपका कृषि कानून से संबंधित। अब देखिए केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2021, केंद्रीय सतर्कता आयोग विधेयक 2021 जो है ये 9 दिसंबर को 9 दिसंबर 2021 को लोकसभा में पारित किया गया और 14 दिसंबर को राज्यसभा ने पारित किया और 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्र राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और 14 नवंबर 2021 को इस अधिनियम को लागू माना गया, 14 नवंबर 2021 को। और इस अधिनियम अध्यादेश 2021 का स्थान लिया है। यह अधिनियम जो है अध्यादेश 2021 का स्थान लिया है। और नवीनतम अधिनियम केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 में संशोधन करता है। किसमें संशोधन करता है? 2003 में। और 2003 का जो अधिनियम था वो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के अंतर्गत कथित तौर पर किए गए अपराधों की जांच हेतु केंद्रीय सतर्कता आयोग के गठन का प्रावधान करता है। और संशोधन के तहत प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक के कार्यकाल को जनहित में एक बार एक बार में एक वर्ष बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। मतलब ये जो संशोधन के तहत क्या किया गया कि प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक का जो कार्यकाल है उसे एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाने का प्रावधान किया गया। इसे प्रारंभिक नियुक्ति से पाँच वर्ष की अवधि पूर्ण होने तक बढ़ाया जा सकता है। अगला है आपका दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना संशोधन, दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 2021। दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना विधेयक बिल जो है वो 2021 को लोकसभा द्वारा और 9 दिसंबर 2021 को एवं 14 दिसंबर 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 18 दिसंबर 2021 को 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और इस अधिनियम को 14 नवंबर 2021 से लागू माना गया, 14 नवंबर 2021 से। और ये अधिनियम जो है 2021 दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अध्यादेश 2021 का स्थान लेता है। तो अधिनियम 2021 जो है ये दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अध्यादेश 2021 का स्थान लेता है। और अधिनियम दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 में संशोधन करता है। अधिनियम 1946 के अंतर्गत निदेशक का कार्यकाल जो है वो न्यूनतम दो वर्ष का है। कितने? दो वर्ष का। और नवीनतम संशोधित अधिनियम के अनुसार निदेशक का कार्यकाल की नियुक्ति की प्रारंभिक तारीख से प्रारंभिक तारीख से पाँच वर्ष पूर्ण होने के तक एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, जब तक कि वो पाँच वर्ष पूरा नहीं कर लेता। नेक्स्ट है आपका कि अधिनियम 1946 दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना यानी केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक की नियुक्ति का प्रावधान करता है और नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? निदेशक की नियुक्ति। निदेशक की जो नियुक्ति है वो केंद्रीय केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है और इस नियुक्ति हेतु एक समिति सरकार को सुझाव देती है। वो समिति जो है आपका देख लीजिए, एक तो प्रधानमंत्री, इस समिति में सदस्य होते हैं प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष का नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश और सीजी, सीजे द्वारा, सीजेआई द्वारा नामित सर्वोच्च न्यायालय का एक न्यायाधीश। तो ये तीन सदस्य जो होते हैं उसमें शामिल होते हैं। अब है आपका पेटेंट। पेटेंट अभी काफ़ी चर्चा में रहा था, तो पेटेंट के बारे में देख लीजिए। पेटेंट नियम 2021, ये जो है केंद्र सरकार द्वारा पेटेंट अधिनियम 1970 की धारा एक सौ उनसठ द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए पेटेंट नियम 2003 में संशोधन करने के लिए पेटेंट नियम, पेटेंट नियम को अधिसूचित किया गया है और यह संशोधन जो है वो 21 सितंबर 2021 को लागू हो गया। कब? 21 सितंबर 2021 को। और नया जो संशोधन हुआ उसके माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा सभी शैक्षणिक संस्थानों हेतु पेटेंट फीस में 80% तक कटौती की गई है। और इसका उद्देश्य है कि नवाचार एवं नवीन प्रौद्योगिकी के विकास को प्रोत्साहन करना और अभी तक यह लाभ सरकार के स्वामित्व वाले सभी मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थानों को उपलब्ध था। यह जितने भी शैक्षणिक संस्थान थे सभी को प्राप्त था। किसी शैक्षणिक संस्थान से आशय केंद्रीय, प्रांतीय या राज्य नियम द्वारा या उसके अधीन स्थापित या निगमित विश्वविद्यालय से है। इसमें केंद्र, राज्य या केंद्रशासित क्षेत्र द्वारा प्राधिकृत किसी प्राधिकरण द्वारा मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान भी शामिल होंगे। विभिन्न प्रयासों के परिणाम स्वरूप पेटेंट की जांच में लगने वाला समय जो है वो 2015 के औसत बहत्तर महीने से घटाकर वर्तमान में 12 से 30 महीने हो गया है, जो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र पर भी निर्भर करता है। और पेटेंट आवेदनों आवेदनों के अंतिम निपटान का समय, जिसमें अब तक कुछ वर्ष लगते थे, भी पहले से घटाकर औसतन 48 महीने हो गया है। पेटेंट आवेदन के अंतिम निपटान समय वर्ष जो है वो 2021 के अंत में कम होकर औसतन 24 से 30 महीने रह गया है। तो अभी तो कितना रह गया है? 24 से 30 महीने। आपका है अब ड्रोन नियम 2021। ड्रोन ये जो है मानव रहित विमान प्रणाली को आमतौर पर ड्रोन के रूप में माना जाता है। मानव रहित विमान प्रणाली को ड्रोन के रूप में जाना जाता है। और 25 अगस्त 2021 को नगर विमानन मंत्रालय द्वारा नगर विमानन मंत्रालय द्वारा ड्रोन नियमावली 2021 को अधिसूचित किया गया। और इससे पूर्व मार्च 2021 में मंत्रालय द्वारा ड्रोन नियमावली 2021 को प्रकाशित की गई थी, जिससे कि स्टार्टअप्स, शिक्षाविद और अन्य हितकारों ने स्वाभाविक रूप से प्रतिबंधात्मक माना था, क्योंकि इसके तहत अधिक कागजी कार्रवाई के साथ साथ ड्रोन की प्रत्येक उड़ान हेतु ड्रोन की प्रत्येक उड़ान हेतु कई अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता थी। और इसके अतिरिक्त मुफ्त उड़ान हरित zone, free to fly green zone की उपलब्धता भी बहुत कम थी।
इस सभी सुझावों के अनुसार केंद्र सरकार ने मार्च 2021 में प्रकाशित यूएसए नियम 2021 को रद्द कर उसके स्थान पर एक नई उदार ड्रोन नियमावली 2021 को लागू किया। तो यूएसए नियम 2021 को क्या कर दिया गया, हटा के ड्रोन नियमावली 2021 को लागू करने का निर्णय लिया गया सरकार के द्वारा। और ये उदार ड्रोन नियम 2021 के तहत अनेक अनुमोदन समाप्त कर दिए गए हैं, जैसे कि विशिष्ट प्राधिकार संख्या, विशिष्ट प्रोटोटाइप पहचान संख्या, विनिर्माण, उड़ान योग्यता का प्रमाण पत्र, छात्र रिमोट पायलट लाइसेंस, ड्रोन बंदरगाह प्राधिकार, ये सभी चीज़ को क्या कर दिया गया, अनुमोदन को समाप्त कर दिया गया। और प्रपत्रों की संख्या 25 से घटकर 5 से 72 प्रकार की शुल्कों से घटाकर 4 कर दी गई है। यानी प्रपत्रों की संख्या जो थी 25 से घटाकर 5 एवं 72 प्रकार के शुल्कों की संख्या घटाकर कितना हो गया है, 4 कर दी गई है। और शुल्क की मात्रा को घटाकर नाम मात्र स्तर पर किया गया है, जिनका ड्रोन के आकार के साथ कोई संबंध नहीं है। जैसे कि रिमोट पायलट लाइसेंस शुल्क जो बड़े ड्रोन हेतु तीन हजार रुपया था, उसे सभी श्रेणियों के ड्रोन के लिए घटाकर एक सौ रुपया कर दिया गया और यह दस वर्ष तक वैध रहेगा। और यह विभिन्न प्रकार के अनुमोदन प्राप्त करने हेतु व्यवसाय के अनुकूल सिंगल विंडो ऑनलाइन सिस्टम के रूप में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जाएगा। डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जाएगा। इसमें जो होगा कि मानव हस्तक्षेप न्यूनतम होगा और अधिकांश अनुमतियां स्वजनित होगी। हरित क्षेत्रों यानी ग्रीन जोन में 400 फीट तक और हवाई अड्डे की परिधि 8 से लेकर 12 किलोमीटर के बीच के क्षेत्र में 200 फीट की ऊर्ध्वाधर दूरी तक ड्रोन उड़ाने हेतु अनुमान अनुमति की आवश्यकता नहीं होगी। हवाई अड्डे की परिधि से पीले क्षेत्र को 45 किलोमीटर से घटाकर 12 किलोमीटर तक कर दिया गया है। और माइक्रो ड्रोन जो कि गैर व्यापारिक इस्तेमाल हेतु किया जाता है, नैनो ड्रोन हेतु रिमोट पायलट लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है। और भारत में पंजीकृत विदेशी स्वामित्व वाली कंपनियां द्वारा ड्रोन संचालन पर कोई प्रतिबंध नहीं है। ड्रोन और ड्रोन के पुर्जों के आयात को विदेशी व्यापार महानिदेशालय द्वारा नियमित किया जाएगा। मतलब ड्रोन और ड्रोन से जुड़े जो भी पुर्जे होंगे उसके आयात को क्या किया जाएगा, विदेशी व्यापार महानिदेशालय के द्वारा नियमित किया जाएगा। और इस नियम के तहत ड्रोन कवरेज को 300 किलोमीटर से बढ़ाकर 500 किलोमीटर कर दिया गया है, जिसमें ड्रोन जो है टैक्सी को भी शामिल किया गया है, ड्रोन टैक्सी को शामिल किया गया है। और इस नियम के उल्लंघन हेतु अधिकतम जुर्माने की राशि घटाकर एक लाख रुपए कर दी गई है। भविष्य में no permission no take off, real time tracking विमान, जियो फेंसिंग आदि जैसी सुरक्षा और सुरक्षा सुविधाओं को अधिसूचित किया गया है। इसके अनुपालन हेतु उद्योग को छः माह का समय दिया जाएगा और व्यापार अनुकूल नियम बनाने हेतु ड्रोन संबंध ड्रोन संवर्धन परिषद की स्थापना की जाएगी।
नेक्स्ट है आपका 105वां संविधान अधिनियम 2021, जो कि ये काफ़ी वीवीआई है। 105वां संविधान संशोधन। 127वां संविधान संशोधन विधेयक 2021 को 10 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 18 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति को मंजूरी मिला और इस विधेयक को 105वें संविधान संशोधन अधिनियम 2021 के रूप में अधिसूचित किया गया। तो 105वां संविधान संशोधन जो है इसे 127वां संविधान संशोधन के द्वारा 2021 के 10 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा, 11 अगस्त 2000 सॉरी लोकसभा द्वारा और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा क्या कर दिया गया, पास किया गया। और उसके बाद 18 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति ने इस पर मंजूरी दी और यह जो है 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 बन गया। और 19 अगस्त 2021 को 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 अधिसूचित किया गया और इसका उद्देश्य सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग कर पिछड़े वर्ग की पहचान करने की राज्यों की शक्ति को बहाल करना है। और ये संशोधन 5 मई 2021 को उच्चतम न्यायालय के निर्णय के प्रभाव को समाप्त करने हेतु आवश्यक था। मई 2021 में उच्चतम न्यायालय के एक निर्णय के अनुसार 102वें संविधान संशोधन को लागू होने के पश्चात समुदायों को पिछड़ा वर्ग सूची में शामिल करने या बाहर करने के राज्यों की शक्ति समाप्त हो गई थी। और 102वां संविधान संशोधन अधिनियम 2018 के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग यानी एनसीबीसी को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और साथ ही अधिनियम सभी उद्देश्य हेतु किसी भी राज्य या केंद्रशासित क्षेत्र के लिए सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग की सूची को अधिसूचित करने का अधिकार राष्ट्रपति को प्रदान करता था करता है। हालांकि नवीनतम संशोधन के माध्यम से यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति केवल केंद्र सरकार के उद्देश्य हेतु ही सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग की सूची को अधिसूचित कर सकता है और ये केंद्रीय सूची होगी जो कि केंद्र सरकार द्वारा तैयार की जाएगी। और नवीनतम संशोधन के अनुसार प्रत्येक राज्य और केंद्रशासित क्षेत्र में भी सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग की सूची तैयार कर सके जो केंद्रीय सूची से अलग हो सकती है। अब है आपका राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग अधिनियम 2021। राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग 2021 जो है इसमें राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग विधेयक 2021 को 10 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 18 अगस्त 2021 को इसे राष्ट्रपति ने अपनी सहमति प्रदान की सहमति प्रदान की।
और इस अधिनियम के उद्देश्य क्या हैं? तो राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग के गठन 5 जुलाई 2021 तक होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अध्यादेश 2021 के तहत अधिशासी बोर्ड यानी बोर्ड ऑफ गवर्नेंस द्वारा किए गए कार्य और लिए गए निर्णयों का दायित्व को सुरक्षित करना। और ये अधिनियम गुणवत्ता और सस्ती चिकित्सा शिक्षा तक पहुंच में सुधार करने वाली चिकित्सा प्रणाली सॉरी चिकित्सा शिक्षा प्रणाली प्रदान करने हेतु राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग अधिनियम 2020 में संशोधन करता है। और 2020 के जो अधिनियम ने होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर का स्थान लिया। किसने उन्नीस सौ तिहत्तर का स्थान लिया? 2020 का अधिनियम। और उन्नीस सौ तिहत्तर के अधिनियम के माध्यम से होम्योपैथी शिक्षा और व्यवसाय को क्या किया गया? विनियमित करने हेतु केंद्रीय होम्योपैथी परिषद की स्थापना की गई। और 2020 के अधिनियम में होम्योपैथिक शिक्षा और व्यवसाय को विनियमित करने हेतु परिषद के स्थान पर एक राष्ट्रीय आयोग का गठन का प्रावधान किया गया था। और राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग का गठन 5 जुलाई 2021 को किया गया था। कब किया गया था? 5 जुलाई 2021 को। और उसी दिन उन्नीस सौ तिहत्तर के अधिनियम को निरस्त कर दिया गया था। और 2021 का अधिनियम निर्दिष्ट करता है कि अधिशासी बोर्ड अधिशासी बोर्ड द्वारा प्रयोग किए जाने वाली सभी शक्तियों, कार्यों को 2020 के अधिनियम के तहत किया गया माना जाएगा और यह लागू रहेगा। तो ये कौन से अधिनियम का? उन्नीस सौ तिहत्तर के अधिनियम को बदल के उन्नीस सौ इक्कीस किया गया। अब आपका देखिए, सामान्य बीमा व्यवसाय संशोधन अधिनियम या फिर राष्ट्रीयकरण संशोधन अधिनियम 2021। राष्ट्रीयकरण संशोधन विधेयक अधिनियम जो है इसे दो हज़ार सॉरी दो अगस्त 2021 को लोकसभा में और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा से पारित कर दिया गया और 18 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्रदान हुई और यह अधिनियम बना। और यह अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय उन्नीस सौ बहत्तर का स्थान लिया है। यह राष्ट्रीयकरण का जो अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर था उसका स्थान लिया है। और यह नया संशोधन के तहत उन्नीस सौ बहत्तर के अधिनियम के अंतर्गत विनियमित होने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों में निजी क्षेत्र की भागीदारी बढ़ाने का प्रावधान है। उन्नीस सौ बहत्तर के अधिनियम में निर्दिष्ट कंपनियों में केंद्र सरकार की शेयर होल्डिंग की सीमा कम से कम जो होगी वो इक्यावन प्रतिशत होने का प्रावधान शामिल था और लेकिन नया अधिनियम इस प्रावधान को हटाता है। और नवीनतम अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय की परिभाषा में परिवर्तन करते हुए बीमा अधिनियम 1938 के अधिनियम में दी गई परिभाषा को संदर्भित करता है, जो कि अग्नि, समुद्र, विविध बीमा व्यवसाय के अतिरिक्त कैपिटल रिडेम्पशन और एन्युटी सर्टन का सामान्य बीमा व्यवसाय में शामिल करता है, एन्युटी सर्टन में शामिल करता है।
और नया अधिनियम निर्दिष्ट बीमा कंपनियों यानी national insurance, new India insurances, oriental insurances, United India insurances में निदेशकों की नियुक्ति एवं नीतिगत निर्णयों में सरकारी नियंत्रण को कम करता है और बीमाकर्ता कंपनी को निदेशक की जवाबदेही को भी सीमित करता है। तो ये था आपका बीमा से संबंधित। अब देखिए उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण विधेयक 2021, ये जो है उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग, उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग ने 15 अगस्त 2021 को प्रदेश सरकार की जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर अपनी एक रिपोर्ट सौंपी और इसके साथ आयोग ने उत्तर प्रदेश जनसंख्या उत्तर प्रदेश जनसंख्या 2021 का मसौदा भी सरकार को सौंपा और अपने मूल स्वर में विधेयक को यह मसौदा एक बच्चा नीति को प्रोत्साहित करता है। दो बच्चे नीति पर आधारित है ये, ठीक है। और इसमें उत्तर प्रदेश विधि आयोग ने प्रदेश की बढ़ती हुई जनसंख्या को नियंत्रित करने और उसे स्थिर बनाए रखने की संबंधित प्रावधान किए गए हैं। विधेयक के मसौदे में यह प्रावधान है कि किसी दंपत्ति को दो से ज़्यादा बच्चे होने पर उसे कई तरह की सुविधाओं से वंचित कर दिया जाएगा और जैसे कि राज्य सरकार की स्वास्थ्य योजनाओं से वंचित कर दिया जाएगा, राशन कार्ड में परिवार के अधिकतम चार सदस्य तक की सीमा को तय कर दी जाएगी, राज्य सरकार से विभिन्न मदों मदों में मिलने वाली सब्सिडी नहीं प्रदान की जाएगी, प्रदेश में सरकार नौकरी में आवेदन पर रोक और नौकरियों में रहते हुए दो से अधिक बच्चे होने पर प्रोन्नति से वंचित कर दिया जाने का भी प्रावधान शामिल है। तो ये सब चीज़ यूपी सरकार ने किया है। और इस कानून के मसौदों में से दो से अधिक बच्चे होने पर पंचायती एवं स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो ये आपका है यूपी का जनसंख्या से संबंधित नियंत्रण विधेयक। अब देखिए आपका है निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम अधिनियम 2021। निक्षेप बीमा एवं प्रत्यय गारंटी निगम अधिनियम 2021 ये जो है 4 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा और 9 अगस्त 2021 को लोकसभा के द्वारा पारित किया गया था निक्षेप बीमा एवं प्रत्यय गारंटी निगम विधेयक 2021 को। और 13 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की इस पर सहमति प्राप्त होती है। और यह अधिनियम डिपॉजिट इंश्योरेंस एवं क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन अधिनियम 1961 में संशोधन करता है। DICGC act 1961 में संशोधन करता है। और ये अधिनियम 2021 बैंकों पर प्रतिबंधित होने होने पर भी जमाकर्ताओं की उनके अपने धन तक आसान एवं समयबद्ध पहुंच में सक्षम बनाता है यह अधिनियम। उसके बाद दिया हुआ है कि मोर्टारियम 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 जैसे प्रतिबंधों के कारण बैंकों द्वारा अपने दायित्वों को पूरा करने में अस्थायी रूप से असमर्थ होने पर जमाकर्ता निगम द्वारा अंतरिम भुगतान के माध्यम से जमा बीमा कवर की सीमा तक अपनी राशि का उपयोग कर सकते हैं। वहीं पे डी आई सी जी सी अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत बैंकों और वित्तीय संस्थानों के बैंक जमा और गारंटी क्रेडिट पर इंश्योरेंस देने हेतु कॉरपोरेशन की स्थापना की गई थी। और इस अधिनियम, ये नया जो अधिनियम आया है, इसके तहत किसी भी बैंक के स्थगन की स्थिति में उसके ग्राहकों को 90 दिन के अंदर अपनी जमा राशि से अधिकतम 5 लाख रुपए निकालने की सुविधा प्रदान की गई है। और वर्ष 2020 में सरकार द्वारा बीमा कवर एक लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख कर दिया गया है, जो कि उन्नीस सौ तिरानवे से अपरिवर्तित था। अब है आपका कराधान विधि अधिनियम 2021। कराधान विधि अधि विधेयक 2021 जो है, इसे 6 अगस्त 2021 को लोकसभा और 9 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 13 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति इस पर सहमति प्रस्तुत की और यह अधिनियम बना। और यह आयकर अधिनियम 1961 और वित्तीय अधिनियम 2012 में संशोधन करता है। और 2012 का जो अधिनियम ने आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में संशोधन किया था ताकि विदेशी कंपनी के शेयरों की बिक्री से अर्जित आय पूर्वव्यापी आधार पर रोक सॉरी पूर्वव्यापी आधार पर रोक कर देयता को लागू किया जा सके। और अधिनियम 2021 का प्रावधान है कि यदि लेन देन 28 मई 2012 से पहले किया गया हो तो भारतीय संपत्ति के किसी भी अप्रत्यक्ष हस्तांतरण के लिए कथित पूर्वव्यापी संशोधन के आधार पर भविष्य में किसी कर की मांग नहीं की जाएगी, जो 2021 से पहले लिया गया होगा तो। नहीं, सॉरी, 28 मई 2012 से पहले लेन देन किया गया हो तो। और नया जो संशोधन का है उसका उद्देश्य है कि कर संबंधी निश्चितता लाना और साथ ही यह निश्चितता करना कि निर्दिष्ट शर्तों को पूरा किए जाने पर आयकर से जुड़ी लंबित कार्रवाई को वापस ले लिया जाएगा। अब है आपका अधिकरण सुधार अधिनियम 2021। भारत सरकार द्वारा अनुपयोगी अधिकरणों को समाप्ति एवं समरूप अधिकरणों का विलय करने हेतु 2015 से प्रयास किया जा रहा है। वित्तीय अधिनियम 2017 के माध्यम से सरकार ने सात अधिकरणों का उत्पादन कर दिया है, उत्पादन सॉरी उत्साधन कर दिया था। उसी कड़ी में अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 लाया गया। उसी के लिए कौन सा अधिनियम लाया गया? अधिकरण सुधार अधिनियम 2021। और अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 जो है इसे लोकसभा द्वारा 3 अगस्त 2021 को और राज्यसभा द्वारा 9 अगस्त 2021 को पारित किया गया। और 13 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति इस पर प्राप्त हुई और इस अधिनियम ने अप्रैल 2021 में जारी ऐसे ही अध्यादेश का स्थान ले लिया।
और अधिकरण कानून द्वारा स्थापित न्यायिक और अर्धन्यायिक संस्थान होते हैं जिन्हें कुछ खास विषयों के मामले में देख, देखने के लिए बनाया जाता है। अधिनियम 2021 विभिन्न अपीलीय अधिकरण तथा फिल्म प्रमाणन अपीलीय अधिकरण, विमानपत्तन अपीलीय प्राधिकरण, बौद्धिक संपदा अपीलीय बोर्ड, वनस्पति प्रजाति अपीलीय प्राधिकरण और अथॉरिटी फॉर एडवांस्ड रूलिंग को समाप्त करने का प्रावधान इसमें शामिल है। और अधिनियम 2021 में यह सहचयन समिति 2021 के अधिनियम में खोज सह सहचयन समिति का स्थापना का प्रावधान शामिल है, जो विभिन्न अधिकरणों के अध्यक्ष एवं सदस्यों का चयन करेगी। और इस समिति की अध्यक्षता भारत के मुख्य न्यायाधीश या उसके द्वारा नामित उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश के द्वारा की जाएगी। राज्य प्रशासनिक अधिकारों हेतु पृथक खोज सह चयन समिति होगी और 2021 के अनुसार किसी अधिकरण के अध्यक्ष का कार्यकाल जो होगा चार वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु प्राप्त करने तक, और इनमें से जो भी पहले होगा तब तक का इनका अध्यक्ष का कार्यकाल होगा। अब है आपका राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021। अब है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्र में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021। इसे एनसीआर, एनसीआर और निकटवर्ती क्षेत्र जो हैं उसमें वायु की गुणवत्ता लंबे समय से चिंता का विषय रहा है। और एनसीआर तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए आयोग के गठन के उद्देश्य से अक्टूबर 2020 में एक अध्यादेश लाया गया। यह अधिनियम इस अध्यादेश को क्या करता है, प्रतिस्थापित करता है। देखिए कि राष्ट्रपति रा, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग विधेयक जो है ये 2021, इसे 4 अगस्त 2021 को लोकसभा में और 5 अगस्त 2021 को राज्यसभा में पारित किया गया। फिर 12 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति के साथ इस अधिन यह जो है एक अधिनियम बन गया। और यह अधिनियम जो है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता से संबंधित समस्या को बेहतर समन्वय, अनुसंधान, उन्हें पहचानने और उनका समाधान निकालने के लिए आयोग के गठन का प्रावधान करता है। निकटवर्ती क्षेत्रों में हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश राज्य क्षेत्रों का और दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी तथा एनसीआर क्षेत्र शामिल है। इसमें कौन कौन सा शामिल है? निकटवर्ती क्षेत्र में है हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और क्षेत्र और दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी एनसीआर क्षेत्र में शामिल है। इस अधिनियम के माध्यम से वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में एनसीआर स्थापित पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम नियंत्रण प्राधिकरण को भंग कर दिया गया था, ठीक है। और इसी अधिनियम के प्रावधानों या आयोग के आदेशों अथवा निर्देशों का उल्लंघन करने पर पाँच वर्ष तक की कैद या एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना या दोनों हो सकता है।
इसी अधिनियम में किसान को इस जुर्माने के दायरे से बाहर रखा गया और आयोग पर, आयोग पराली जलने से होने वाले प्रदूषण पर केंद्र सरकार द्वारा निर्दिष्ट पर्यावरणीय मुआवजे के अनुसार किसान से मुआवजा वसूल वसूल सकती है। उसमें दिया है कि राष्ट्रीय आयोग सभी आदेशों के खिलाफ अपील की सुनवाई राष्ट्रीय जनहित प्राधिकरण न्यायाधिकरण के द्वारा, सॉरी, आयोग के सभी आदेश के खिलाफ अपील की सुनवाई राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण द्वारा की जाएगी। अगला है आपका प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2021। ये जो है प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2021, इसे 12 अगस्त 2021 को भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम रूल्स 2021 को अधिसूचित किया और नियम 2021 में प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 में संशोधन का प्रस्ताव पारित करता है। 2016 में इसको क्या किया, प्रस्ताव करता है। और इस नियम के तहत 2022 तक कम उपयोगिता वाली चिन्हित एकल प्रायोज्य प्लास्टिक वस्तुओं का प्रयोग को चरणबद्ध रूप से समाप्त करने का प्रावधान है, यानी सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करने के लिए। उसके बाद एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, एक जुलाई 2022 से पॉलीस्टीरीन, विस्तात्रीन पॉलीस्टीरीन समेत विभिन्न एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तुओं के निर्माण, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग को भी प्रतिबंधित किया जाएगा। 30 दिसंबर 2021 से हल्के वजन वाले प्लास्टिक कैरी बैग को मोटर 50 माइक्रोन से बढ़ाकर 75 माइक्रोन और 31 दिसंबर 2022 को 122 माइक्रोन कर दी गई, ताकि उसके पुनर्उपयोग की अनुमति देकर कचरे की उत्पादित को रोका जा सके। नेक्स्ट अधिनियम है आपका भारतीय विमानन आर्थिक विनायक प्राधिकरण अधिनियम 2021। भारतीय विमानन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण विधेयक 2021 जो है इसे 29 जुलाई 2021 को लोकसभा द्वारा और 4 अगस्त 2021 को राज्यसभा के द्वारा पारित किया गया और 12 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति ने इस पर सहमति प्राप्त की। और वर्ष 2021 में 2021 का जो अधिनियम है भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण अधिनियम 2008 में क्या किया गया, संशोधन करता है। और अधिनियम 2008 के माध्यम से भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियम प्राधिकरण की स्थापना की गई थी, एरिया की, इसे शॉर्ट में एरिया बोलते हैं। और अधिनियम 2008 में ऐसे विमानपत्तन को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में निर्दिष्ट करने का प्रावधान शामिल था जिनका वार्षिक यात्री ट्रैफिक न्यूनतम जो था वो 35 लाख था। साथ ही केंद्र सरकार किसी भी हवाई अड्डे को अधिसू-, एक अधिसूचना द्वारा प्रमुख हवाई अड्डे के रूप में नामित कर सकती है। और अधिनियम 2021 के तहत केंद्र सरकार विमानपत्तनों को समूहबद्ध कर ऐसे किसी समूह को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में अधिसूचित कर सकती है।
नेक्स्ट है कि प्रमुख हवाई अड्डे की परिभाषा में संशोधन करके हवाई अड्डों के एक समूह के लिए ट्रैफिक निर्धारण हेतु भारतीय विमानन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण को सक्षम बनाया गया है। और नेक्स्ट है आपका अधिनियम आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021। आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम विधेयक जो है इसे 3 अगस्त 2021 को लोकसभा में और 5 अगस्त 2021 को राज्यसभा में पारित किया गया। फिर उसे 11 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति ने उस पर सहमति प्रदान की और यह अधिनियम बन गया। यह अधिनियम जो है जून 2021 को जारी किए गए अध्यादेश का स्थान लेता है। अधिनियम के तहत केंद्र सरकार भारत की संप्रभुता और एकता, किसी राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था, जनता, शालीनता या नैतिकता के हित के लिए जरूरी होने पर आवश्यक रक्षा सेवाओं से जुड़ी इकाइयों में हड़ताल, तालाबंदी और छंटनी पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी कर सकता है। कौन? केंद्र सरकार। ये सभी पॉइंटों पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी कर सकता है केंद्र सरकार इस अधिनियम के तहत। प्रत्येक छह माह तक लागू रहेंगे, जो छह माह के लिए और बढ़ाए जा सकते हैं। ये तो छह माह के लिए लगाया जाएगा, लेकिन अगर जरूरी पड़ा तो छह माह के लिए और बढ़ा दिया जाएगा। प्रतिबंध का आदेश जारी होने के बाद या तो उसके पहले शुरू की गई हड़ताल और तालाबंदी अवैध होगी। अधिनियम के तहत गैर कानूनी तालाबंदी या छंटनियों के जरिए प्रतिबंध के आदेश का उल्लंघन करने वाले पर एक वर्ष तक कैद की सजा और दस हजार रुपये का जुर्माना या दोनों का प्रावधान है। इसके साथ ही अवैध हड़तालों के लिए भड़काने, उकसाने या जारी रखने या ऐसे उद्देश्य हेतु मुहैया कराने वाले लोगों को दो वर्ष तक की कैद की सजा या पंद्रह हजार रुपया जुर्माना या दोनों सजाएं। इसके अतिरिक्त ऐसे कर्मचारी के खिलाफ अनुसनात अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का भी प्रावधान है। उसके बाद इस अधिनियम के तहत सभी अपराध संज्ञेय और गैर जमानती हैं। यह अधिनियम औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में संशोधन करता है, जिससे आवश्यक रक्षा सेवाओं को लोक उपयोगी सेवाओं में शामिल किया जा सके। नेक्स्ट विधेयक है आपका शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता अधिनियम। देश में कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते लगाए गए लॉकडाउन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव एमएसएमई इकाई पर पड़ा है, यानी एमएसएमई है ना, एमएसएमई इकाई पर पड़ा है। और एमएसएमई उद्यमियों पर बढ़ते कर्ज या उनकी इकाइयों के बंद होने से उनके दिवालिया होने का खतरा मंडराने लगा। ये सभी संज्ञान को लेकर मार्च 2021 में भारतीय दिवाला एवं शोधन और क्षमता बोर्ड के अध्यक्ष एम एस साहू की अध्यक्षता में, इसके अध्यक्ष कौन है? भारतीय दिवाला शोधन और क्षमता बोर्ड के अध्यक्ष M S Sahu. M S Sahu की अध्यक्षता में गठित इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी, क्या है? इंसॉल्वेंसी इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी ILC ने एक बैंक करप्ट संहिता यानी आईबीसी 2016 की मूल संरचना के अंदर एक प्री पैकेज्ड ढांचे की सिफारिश की थी और देश में कारोबारी वातावरण को सुगम बनाने के उद्देश्य से लाया गया शोधन क्षमता, शोधन और क्षमता एवं दिवाला संहिता विधेयक 2021, इसे 28 जुलाई को दो हज़ार, अट्ठाईस जुलाई 2021 को लोकसभा में और 3 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। उसके बाद इसे 11 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति स्वीकृति प्राप्त हुई और यह अधिनियम 4 अप्रैल 2021 को प्रख्याति शोधन और क्षमता एवं दिवाला संहिता संशोधन अध्यादेश का स्थान लेगा। यह अधिनियम शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता 2016 में संशोधन करता है। इस संशोधित अधिनियम के तहत एमएसएमई उद्यमियों को तनावग्रस्त होने की स्थिति में एक वैकल्पिक दिवाला समाधान प्रक्रिया की सुविधा दी जाएगी, जिसे pre package insolvency resolution process कहा जाता है, PIRP कहा जाता है शॉर्ट में। कम से कम यहाँ 1 लाख रुपए का डिफॉल्ट होने की स्थिति में pre package insolvency resolution process शुरू करने के लिए आवेदन किया जा सकता है और केंद्र सरकार न्यूनतम डिफॉल्ट की सीमा की, को अधिसूचना के माध्यम से बढ़ाकर 1 करोड़ रुपए तक कर सकती है। नेक्स्ट है आपका नारियल विकास बोर्ड अधिनियम 2021। नारियल विकास बोर्ड संशोधन विधेयक जो है इसे 31 जुलाई 2021 को राज्यसभा द्वारा और 9 अगस्त 2021 को लोकसभा के द्वारा पारित किया गया और 7 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और यह अधिनियम नारियल विकास बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन करता है। किसमें? उन्नीस सौ नवासी के संशोधन में। और नारियल उद्योग के विकास हेतु नारियल विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी और अधिनियम 2021 नारियल विकास बोर्ड के प्रबंधन और प्रशासन में सुधार के उद्देश्य से संरचना में संशोधन करता है। ये जो अधिनियम है 2021 के अनुसार नारियल विकास बोर्ड भारत के बाहर नारियल और उसके उत्पादों के विपणन में सुधार के उपयोग की सिफारिश भी करता है। अधिनियम उन्नीस सौ उनासी के अनुसार बोर्ड के उन क्षेत्रों क्षेत्रों में संचालित योजनाओं के वित्तीयन हेतु सिफारिश करता है जहां नारियल उत्पाद बड़े पैमाने पर होते हैं, यानी नारियल का खेती सबसे ज़्यादा जहां होता है। जबकि अधिनियम 2021 में ऐसी वित्तीय सुविधा को भी नारियल उत्पादक राज्यों तक विस्तारित करने का प्रावधान किया गया है। अधिनियम 2021 द्वारा बोर्ड का अध्यक्ष जो मुख्य कार्यपालक अधिकारी यानी सीईओ के रूप में कार्य करता था, उस पद को अध्यक्ष के नवीनतम संशोधन के माध्यम से गैर कार्यकारी बना दिया गया है।
और अधिनियम 2021 के तहत मुख्य कार्यपालिका अधिकारी का अलग पद गठित किया गया है, यानी सीईओ का जो पद है वो अलग गठित किया गया है। और उन्नीस सौ नवासी के अधिनियम के तहत केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक ये तीन राज्य जो है के प्रतिनिधित्व बोर्ड में शामिल होते हैं। ये तीन राज्य इस बोर्ड में शामिल होते हैं। और अधिनियम 2021 के अनुसार चौथे राज्य के तौर पर बोर्ड में आंध्र प्रदेश का प्रतिनिधित्व शामिल किया गया है। नारियल उत्पादकों के प्रतिनिधित्व के तौर पर केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक के प्रतिनिधित्व के अलावा अब आंध्र प्रदेश एवं गुजरात के नारियल उत्पादकों का प्रतिनिधित्व बोर्ड भी शामिल होंगे इस अधिनियम के तहत। तो ये था आपका जितना भी आर, जितना भी आपका विधिक परिदृश्य था वो लगभग समाप्त ही हो गया, लगभग नहीं पूरा फाइनली समाप्त हो गया है। इसके बाद आप लोग देख लीजिए कि इसके बाद कौन सा पॉइंट आपका आने वाला है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य आने वाला है। तो ये जो था विधिक परिदृश्य आपका समाप्त होता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा प्लीज़, और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।